नमस्कार बहुत सुवगत है सुभा के प्राइम टाइम बेंड का सबसे चट्ची शो दसका दंगल में मैं हूँ आपके साथ सोनिका सिंग नमस्ते मैं हूँ आपके साथ रोहित पोख्रियाल दमाखिदार और एकदम जुदांदास में खबरों को देखने के लिए आप तयार हो जाएए क्योंकि अभी से एक घंटे तक विवाद, गॉंट्रूवर्सी और वो बयान जिनसे घमासान मच गया है हर खबर की तेह तक होग इडी के चाप इमारी में अब तक करीव 50 करोड और 10 किलो सोना बरामाथ हो चुका है कैश को बक्सों में भर भर कर ट्रकों में ले जाया गया है हम आज इस खबर पर पूरा विश्लेशन करेंगे और जानेंगे वस्टाचार का पहाड बाकी है कितनी राज्ज इसके बाद हम बात करेंगे विस्तार से चर्चा करेंगे कि आखिरकार ममता के मंत्री पार चटरजी के करीपियों से इतनी मात्रा में काला दन मिलने के बावजूद दीदी अब तक खामोश क्यों है हिंदुस्तान जानना चाहता है कि आखिर सी एम ममता को अब कितने और सब करेंगे दर्भंगा में PFI के किन निताओं के घर पर छापे मारे हुई है और NIA की कारवाई के बाद पटना से केरल तक क्यों टेंशन में है PFI ये भी आपको बताएंगे और हम बात करेंगे जिहादी गैंके लव जिहाद के बारे में जो अब हिंदू बेटियों के साथ सिक बेटियों को भी अपना शिकार बना रहे हैं कैसे गाजियाबाद में आठ साल तक शानमाज ने अपना नाम बदलकर लव जिहाद को अनजाम दिया और एक बच्चा पैदा होने के बाद कैसे की धर्म परिवर्तन की कोशिश अब इस वक्त की बड़ी घबर दसका दंडल गागास करते हुए आपको बताते हैं अर्पिता के दूसरे घर में भी छापिमार कारवाई जा रही है अब तक 28 करोड कैश बरामद हो चुका है एडी ने 4 करोड का सोना भी मौके से जब्त किया है सोनिका बिल्कुल और देखिए इस छापे में संपत्ती से जोड़े दस्ता वेज भी बरामद हुए है एडी ने अर्पिता के दूसरे फ्लैट को भी सीच कर दिया है अर्पिता के पहले घर से 20 करोड बरामद हुए थी और अब दूसरे घर से भी देखिए करोडों में कैश बरामद हुआ है एग के बाद एक खुला से हो रही है एडी के तरब से कारवाई लगाता चल रही है चाहे वो पार्थ चैटर जी के करीवी हो इनके रिष्टेदार हो या इनके जानने वाले हर किसी के घर पर इस वक्त एडी के तरब से लगाता है अच्छा पेवारी कारवाई की जारी गया और भारी मात्रा में देखिए एक अलग दूसरे फ्लैट से भी करोडों में कैश बरामद हुआ है और चलिए दस्का दंगल में आगे रुक कर लेते हैं आपको बता दे इसमें जेक और बड़ी खबर सामने आ रही है ये बड़ी खबर है बंगाल कैश लोग से जुड़ी हुई बड़ी खबर अरपिता मुकरजी से एडी फिर पूछताच करेगी सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर है इडी बेलघरिया कैश मामने में पूछताच करेगी कल इडी ने बेलघरिया वाले घर से 28 करोड बरामत की तो आप देखिए लगातार इडी जो है अब तक 50 करोड से जादा संपत्ती जब्द कर चुकी है अरपिता के घर से दो अलग-अलग फ्लैट से अब तक ये कुरकी हो चुकी है कई किलो सोना, दस किलो से जादा सोना और अब आप देखिए बेलघरिया से जो पैसे बरामध हुए है जो डॉक्यूमेंट एडी अधिकारियों के हाथ पे लगे है उस पर पूशता चोगे और देखिए बड़ा सवाल यही है क्योंकि बार-बार चीम से इस बात को कह रही है ना कि जीरो टॉलरेंस है प्रेस्ट अचार के खिलाव ये ममता दीदी का राज है ममता दीदी की सरकार है या पर पकता भी नहीं सकता उनके बिना तो बड़ा सवाल यह कि इतना बड़ा इतना बड़ा घोटाला नाक के नीचे हो गया और क्या सुवी की मुख्या को पता नहीं चला क्या दीदी को पता नहीं चला और आखिर कब तक दीदी की ममता पार्थ पर बनी रहेगी ये एक बड़ा सवाल है और देखेे लगातार हम आपको बड़ी ख़बरे बता रहे है। तो दो बज़े बैचक बुलाई गई है क्योंकि ये सवाल लगातार उठ रहे हैं कि आखिर अब तक कैबिनेट से बरकास क्यों ने किया गया एडी ने गिरफतार किया है पाच चटरंजी को लगातार ऐसे कॉंटाक्ट से निगल कर सामने आरे हैं जो बता रहे हैं कि किस तरीके से ततकालीन सिक्षामंत्री पाच चटर्जी ने सक突र भरती में किस तरीके से और किस तर पर गोटाला किया था आप देखें जब से पाथ चटरजे की गिरफतारे की खबर आई है कॉलकता के सड़कों पर जो छात रहे हैं जो बहरती है वो नाचते हुए गाते हुए नजर आए वो इस बात पर है इस बात पर खुश है कि ममता बनर जी अब तो उनके साथ इनसाफ करेंगी अगली बड़ी खबर कर उख करते हैं ममता सरकार के खिलाफ आज प्रदर्शन होगा कॉलकता में बीजेपी का विरोज प्रदर्शन का कारिक्रम है दोपेर एक बजे बीजेपी ये मेगा रैली करेगी जिसमें ममता सरकार को घेरती वी नजर आएगी पार्थ चाटर जी के स्तीफे की मांग करेगी बीजेपी लगातार ममता बैनर जी को जबसे ये पार्थ चाटर जी और अर्पिता मुखर जी से जुड़े तमाम जो पैसे हो निकल कर सामने आ रहे हैं घेरती वी नजर आ रहे हैं शुवेंदो अधिकारी लगतार कह रहे हैं कि आखिर किस बात का इंतजार ममता बैनर जी कह रही है आखिर ममता मंत्री मंडल से अभी तक पार्थ चाटर जी को क्यो नहीं अटाये गया है और इस बैठक के बाद दो बजे एक कैबिनेट की मीटिंग ममता बैनर जी ने भी बुला रखी है तो आज बड़ी रैली एक तरीके से बीजेपी कलकता की सटकों पर अपने तमाम कार करताओं के साथ उतुरेगी चेरे पर पार्थ चाटर जी का नकाब पहन के और एक अलग तरीके से प्रदर्शन करते हुए ममता सरकार को चेताने की कोशिश करेगी तो कहीं न कहीं पश्चिब मंगाल में इस वक्त सियासी लडाई भी पार्थ चाटर जी और अर्पार होती हुए नजर आ रही है और आईए अब हम आपको बताते किस तरीके से ममता के करीबी पर एडी का शिकंजा कस्तावन जरा रहा ये वो तमाम लोग है देखिए अर्पिता मुखर जी मानिक भटाचार्या पार्थ चैटर जी और इसके साथी साथ प्रवेश अधिकारी परेश अधिकारी ये वो तमा प्रवरतन निदेशाले क्यों बताया है कैश्रूम में पार्थ और उनके लोग जाते थे एक कैश्रूम बना हुआ था जिसमें पार्थ चैटर जी और उनके लोग जाते थे इसके साथी साथ बिना इजाज़त इजाज़त cashroom में entry तक किसी की नहीं थी ये बड़ा खुलासा अर्पिता मुखर जी ने प्रबरत ने देशाले की पुस्ताश में किया है बिना इजाज़त cashroom में entry नहीं थी केवल जिस लोगों को वहाँ जाने की जाज़त थी, वह उस कमरे में घुश सकते थे, ये भी बड़ाрь खुला सकएया गया, इसके साथ इसाथ सारा पैसा ठिकाने लगाने की प्लानिंग जो है वो की जाती थी, प्लानिंग के जरिये पैसे को ठिकाना लगाया जाता था और दस्वा बड़ा खुला सा बाहर ले जाने से पहले ED का च्छापा जो है पड़ गया यानि कोशिश इस बात की की जा रही थी कि जो पूरा पैसा है ये बाहर ले जाया जाये किसी भी तरीके से सीधा ग्राउंड जोरो का रुक करते दास कलकता से हमारी सहयोगी सुर्भी एक बड़ी खबर के साथ जुड़ी हुई है हमारे साथ बिल्कुल चंते देखे इस बीच जो बड़ी जानकारी सामने आप बड़ी खबर इस वक्के आपको आप पार चार्टर जी को उनके तमाम पतों से बर्खास्त कर दिया जाए हटा दिया जाए हाना कि आज दो पर ममतब एनरजी ने एक मीटिंग भी बुलाई और उस मीटिंग में फैसला होगा कि क्या पार चार्टर जी आपने पाद पर बरकरार रहेंगे आप नहीं रहेंगे और इसी को लेकर कि ये पूरा मीटिंग होना है लेकि जो सबसे बड़ी जानकारी कुनाल घोज जो की टीम्सी के खुद नेता रहे हैं उन्होंने ट्वीट कर दिया है उन्होंने ट्वीट करते वे काए कि अगर उन्हें अभी जल से जल नहीं अटाया जाता है तो फिर हम इस तरीकी का अक्शन लेंगे और देखें अगर मैं कहीं पर भी आपको गलत नजर आता हूँ तो आप बेशक मुझे पार्टी से बरकास्त कर सकते हैं ये आ कुनाल घोष का ट्वीट सामने है जी चंदर बिल्कुल बिल्कुल लगातार सुर्भी ये बड़ी अपडेट दे रही है कि अब त्रिनमूल कॉंग्रेस में ही पार्थ चैटरजी को लेकर दो फार्ट ने जर आ रही है त्रिनमूल कॉंग्रेस के जो प्रवक्ता है उन्होंने कहा है कुनाल घोष ने की तुरंट जो है पार्थ चैटरजी को मंत्री मंडल से हता है जाए पार्टी से बरकास्त किया जाए तो कहीं न कहीं लगातार तो आप देखें लगातार लगातार ये तमाम चीज़ें एक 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 स्पोस है जेंद उस्तान अपने दर्शकों के सामरे कर रहा है सुर्भी ग्राउंड्स गिरों से लगातार हमारे साथ सुर्भी आज जो मीटिंग है दो बज़े उससे पहले एक बज़े भारते जनता पार्टी भी तो घेर रही है कट बनी एक बड़ा विशह था बंगाल के अंदर और बड़ा सवाल यही कि अब तक किस चीज़ का इंतजार ममताख बनर्ची कर रही है इतने सबूत नाकाफी है क्या उनके लिए तो देखिए लगातार E.D. के अधिकारी पूश्टाज कर रहे है पाच चथरची हो इसके अलावा और पिता हो इसके अलावा और बी कई असे नाम है कई और टीम से के नेथा जिने E.D. ने समन करने का मन बना लिया है कई और चेहरे इस वक तरडार पर है लेकिन बड़ा सवाल यह और बड़ी ख़बर अस बीचे कि बंगार सिक्षाबर्ती गोटाले में पार्ट चेटर जी के OSD से भी पूछताच होगी ED ने सुकान तचारे को भी समन भेजा है तो देखिए लगातार बड़ी ख़बर हम आपको बता रहे हैं बड़ी ख़बर यह है कि पार्ट चेटर जी के OSD से भी पूछताच होगी तो ED लगातार एक के बाद एक अपनी कारवाई को बढ़ाती जा रही है लोगों से पूछताच कर रही है और खुलासे भी लगातार हो रही है और देखे पहले 21 करोड अर्बिटा की घर से बरामत होती है अब 28 करोड बरामत होए है तो नोटो का जो पहाड है 500-2000 के लगातार मिल रहे है सुर्वी का रुक कर लेते हैं सुर्वी हमारे साथ लगातार बनी हुए ग्राउंड जीरो से सुर्वी देखे लगातार जो नोट बरामत हो रहे है 500-2000 के यह साफ है इससे यह साफ पता चल रहा है कि जनता को आपने कितना ठगा है बिल्कुल ठीक है सोनिका आपने क्योंकि देखे जिस तरीके से नोटों की गड़िया बार-बार बरामत हो रही है और एक और जहां अरपिता मुखर जी के फ्लैट से ही इन तमाम नोटों की गड़ियों को बरामत किया जाले है हाला कि अरपिता मुखर जी का यह कहना है कि जिस वक्त इस कैश को इस फ्लैट में लेकर के आया जाता था वहाँ पर किसी भी तरीके से उनका हाद इसमें नहीं था क्योंकि पार चैटर जी खुद आते थे अपने लोगों के साथ फ्लैट में आते थे और खुद वो गड़िया बना करके वो उस घर में स्टॉक किया करते थे लेकिन एक कैश्रूम बना था उस कैश्रूम के भीतर ही वो रखा करते थे और वहाँ तक अर्पिता मुखर जी को जाने की इजाज़त नहीं दी जाती थी क्योंकि भीतर ही उन्हीं के बीचों बीच वो सारी बातचीत होती थी और कहां पर कितने पैसे रखने हैं कहां पर किस तरह के से ठिकाना लगाने हैं यह पूरी प्लैनिंग पार चैटर जी के होती थी यह कुबूल नामा है अर्पिता मुखर जी का जो कि उन्होंने अर्पिता मुखर जी के नाम पर तीन फ्लैट्स बताए जा रहे हैं जो की कही ना कहीं अर्पिता मुखर जी के नाम पर है और उसे को लेकर कि आप खंगाले की कोशिश लगातार जा रही है क्योंकि एक उनके कुटे के नाम पर भी प्रॉपर्टी देखी गई थी उसके बाद से अर्पिता मुखर जी के नाम पर तीन फ्लैट्स बताए जा रहे हैं लेकिन उसके बाद भी कई ऐसे लोग जिनकों अकहीं सरकों पर भी नजर आ रहे हैं युवा लगा था सरकों पर उत्रे में लेकिन ये बताईए जिस दोरान पहली रेट पड़ी थी इडिकी और उसके बाद से ममता बैनर जी का वो वीडियो सामने आए जिसमें पार चैटर जी के थपतपाती हुई नजर आई थी साबाशी दे रहे थी लेकिन आज वही ममता बैनर जी इसे पार चैटर जी के लिए अपना मूब बंद कि पार चैटर जी को लेकर के उन्होंने कुछ भी नहीं कहा है और इसी को लेकर के सब यही सवाल करें कि आखिर पार चैटर जी के साथ में इतनी घनिशता कैसे अगर पार चैटर जी के नाम पर इसतने सारे स्काम्स का खुलासी अभी तो हो चुके हैं और कई सारे प्रूफ्स में मिल चुके तो फिर ममता बैनर जी कुछ बोलने को तयार क्यों नजर नहीं आ रही है यह एक बड़ा प्रस्टिंचन बना हुआ है लेकिन सुर्वे कि सुर्वे यह जानकारी भी दीजेगा की लगातार जो एक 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 करके पूछताच कर रही है कारवाई कर रही है क्या जो अरपिता मुखर जी के और भी करीवी है या लिश्तेदार है पार्थ चैटर जी के और भी जो करीबी है क्या और भी यह पूछताच आगे जारी जो रिलेटिव से या फिर जो दोस्त रहें उनके तो उनके घर पे भी कभी भी देखें कभी भी रेड हो सकती है ये संभावनाए हैं लेकिन क्योंकि जो लोग करीबी रहे हैं किन-किन के साथ तार उनके जुड़े वे हैं हाल फिलाल में आपने वो खबर भी जरूर सुनी होगी कि दक्षिन 24 परगना में पाच्षाटी जी का एगर फार्म हाउस जहां पर अभी चोरी की बारदात हुई और उसी चोरी की बारदात को लेकर किये कहा जा रहे हैं कि हो सकता है कि उस घर में भी उन चोरों को जान बूस क करके भी जा गया था क्योंकि वहां पर भी कोई ना कोई धन सरूर चुपावा हो सकता है तो कई ऐसे एंगल्स अभी और इसमें निकल करके सामने आ सकते हैं किनके लोगों के तारे से जुड़े वे होंगे यह देखने वाली बात होगी क्यूंकि लेकिन अभी फिलाल में मान बिल्कुल बिल्कुल खुले तोर पर सब की नाम नहीं आ रहे हैं कुछ इंफोर्मेशन थोड़ी कॉंफिदेंशल भी होती है ताकि बाते और इंफोर्मेशन लीक ना हो जाए लेकिन एंफोर्समेंट डिरेक्टरेट की अधिकारी लगा थार अपनी कारवाई की दशा और गती से आगे बढ़ा रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल या निशान ये कि बात बात पर नैतिकता की बात करने वाली दीदी इस पूरे घुटाले पर अब तक चुप क्यों है इसी कश्मकश को लेकर एक रिपॉर्ट तही आकी गई है नज़र डाले कुलकाता में कैश कीन अरपिता मुखर जी के इन दो घरों की ये तस्वीरें देखकर कुबेर भी शर्मा आ जाएं कई बार इतिहास खुद को दोहराता है लेकिन इतनी जल्दी ये किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था सबसे पहले 22 जुलाई को अरपिता के फ्लैट से 21 करोल कैश और 20 से जादा मुबाइल मिले थे जिसके बाद एडी ने कारवाई करते हुए अरपिता और पार्थ चडर जी को गिरफतार कर रिमान पड़ लिया सुत्रों के मताबिक पूस्ताज में अरपिता ने माना कि ये पैसा पार्थ चडर जी का है इस बार अरपिता के बेल घरिया वाले फ्लैट पर एडी जब पहुंची तो महा ताला लगा हुआ था तीम ताला तोड़ कर जब अंदर गई तो हैरान रहे गए इस फ्लैट में भी नोटों का अमबार लगा हुआ था नोट इतने ज्यादा थे कि गिंती के लिए आरपियाई से पांच आधुनिक मशीने मंगाए गए देर रात तक एडी की टीम नोटों को गिनने के काम में लगी रही जानकारी के मताबिक 20 करोड़ से ज्यादा की रकम 3 किलो सोना जमीन के कागजात और विदेशी मुद्रा मिली है इस छापे में कितनी रकम बरामद हुई इसकी पूरी जानकारी तो कारवाई खत्प होने के बाद ही मिल सकेगी लेकिन इन तस्वीरों को देख कर समझा जा सकता है कि पार्स चडरजी पर पैसों की बरसात हो रही थी और ये पैसे कहां से आये ये किसी से छिपा नहीं है इडी अर्पिता मुखरजी के छिकानों पर लगातार छापे मारी कर रही है अभी सिर्फ दो घरों से करोनों की रकम इडी ने बरामत की है किसे पता पस्चिम बंगाल में अर्पिता पार्स की जोडी ने कितने ऐसे मिनी बैंक बना रखे थे कोलकाता की कैश क्वीन का कुबेर कौन है इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें थोड़ा और इंतजार करना होगा इडी जिस तरह से अर्पिता और पार्स चाटरजी के ठिकानों पर छापे मार रही है उससे साफ है कि आने वाले दिनों में और भी कई काले खजानों पर से परदा उट सकता है दिरो रिपोर्ट इजी मीडिया अर्पिता मुखर जी इन दोनों से जुड़े अब कई एहम खुला से जो वो निकल कर सामने आ रहे है और इन दोनों से अब तार जो है सीरे ममता बैनर जी के भी जुड़ते हुए नजर आ रहे है और इसलिए कई बड़े सवाल जो है वो इस वक्त पश्चिब मंगाल के सियासत में ममता बैनर जी से भी पूछे जा रहे है क्या सवाल है वो देखिए अब तक पार्थ शैटर जी के स्तीफा क्यों नहीं हुआ ये पश्चिब मंगाल के तमाम नागरिक पूछ रहे है अर्पिता को खबर तक नहीं ये भी बड़ा सवाल है क्या आने वाले दिनों में इसके तार ममता बैनर जी से भी जुड़ सकते है ये भी आहम सवाल है दीदी कैबिनेट में और कितने पार्थ जो है वो मौझूद है और कितने अर्पिता चाटर जी जो है वो मौझूद है ये तमाम सवाल मौझूद है फिलहाल जो कड़ी अटकी हुई है एटी लगतार पूश्टाच में यही जानना चारी है कि आखिर अर्पिता मुखरजी के घर पर वो दास्तावेज क्या कर रहे थे जो की गवर्मेंट के थे क्योंकि देखिए अर्पिता मुखरजी का गवर्मेंट से टीमसी पार्टी से मुखरजी के घर पर रहे थे जब इडी ने रेट की तब अर्पिता मुखरजी के घर से इन तमाम दस्तावेजों को बरामत किया गया और उसके बाद से इस बात का खुलासा हुआ कि आज के बाक्त में भले वो सिक्षा मंत्री नहीं रहे पार्ट चार्टे जी लेकिन फिर पार्ट चैटे जी के पास आज भी वो तमाम दस्तावेज मौझूद है जिसमें कि सिक्षा को लेकर के तमाम वो जानकारिया है कि किस तरह के से घोटाले और आगे किये जा सकते हैं और इसी विद्द से कहा जा रहा है कि ये 28-50 करोड का घोटाला नहीं है बलकि ये 1000 करोड क घोटाला हो सकता है आने वाले समय में ये भी थितिया स्पष्ट हो जाएंगी कि क्या 1000 करोड का घोटाला होता है ये कितना बड़ा घोटाला होगा इस बात करते हैं आयान देखिए सबसे बड़े सवाल तो यही उठ रहे हैं बार बारे का आजा था था ना कि ये तो बंगाल है ये कोई उत्तर प्रदेश नहीं है ये बंगाल है यहाँ पर ब्रष्टाचार को लेकर जीरो टॉलरेंट की नीती है ममता दीदी की लेकिन पार हम पैसे पाठ चटर जी गये हैं जी बिल्कुल इस बख से सबसे बड़ी ख़बर सबसे एहम ख़बर अर्पिता मुखर जी ने एडी की जेरा में ऐसा साब साब कह दिया है कि उनको पता भी नहीं था कि कब आके पार्थ चटर जी बंद हुआ फ्लैट का चाबी मांग के ता जाता था इस तरह से अर्पिता को पूरा अंधेरे में रखकर पार्थो चेटर जी ने अपनी आदमी के दरी ये सारे के सारे जो पैसे है बदब अभी तक सिर्फ दो फ्लैट उसमें छापा पड़ा और 51 करोर रुपिया यहाँ पे बरामत हुआ और कितने ना जाने अर्पि अर्पियों के सवाल भी लगतार उठ रहे है लेकिन आपका दमवारास हम रुक करेंगा आप बने रहे हैं हमारे साथ फिलहाल यहाँ पे छोटे से ब्रेक का वक्त हो गया है आप बने रहे हैं जीन दुस्तान के साथ दंगल जा रही है और दसकर दंगल में ब्रेक के बाद सीधा रुक कर लेते हैं इस वक्त आ रहे हैं बड़ी ख़बर का पटना टेरर मॉल्जूल को लेकर बड़ी ख़बर सामने आई है बिहार में एनाईय की तावर तोल शाप इमारी लगातार चार रही है तीन संदिग्द भी देखे इसमे आतलकियों के घर पर एनाईय का चापा मारा गया है तरबंगा हो मोतिहारी में एनाईय ने अलग अलग जगा उपर चाप इमार कारवाई को अंजाम दिया है नुरुद्देन जंगी के ठिगानों पर भी नैशनल इन्वेस्टिगेटिव एजंसी लगातार रेट कर रही है पियाफाई के सरस्यों के लिए जंगी केस लड़ता था लखनाउ से नुरुद्दीन के गिरफतारी होई थी आपको याद होगा उस वक्त भी सबसे पहने से अंदुस्तान ने इस बाद की जानकारी दी थी कि नुरुद्दीन जंगी जो है कोट में वकील है और पियाफाई पर कई लोगों को टार्गेट पर उस वक्त रखा हुआ है पियाफाई के लिए ट्रेनिंग रियास दे रहा था मुस्तकीन दे रहा था और इन पर भी अब नाईय की रेड जारी है बिल्कुल बिल्कुल देखे रोईत इस बीच एक और बड़ी ख़बर नालंदा से आ रही ह तो सीधा रोग ग्राउंड जीरो का करते हैं रजनीश हमारे सर्यों के ग्राउंड जीरो से हमारे साथ जोड़ चुके है रजनीश ATS, STF और अब NIA अलग अलग जगाओ पर रेड डाल रही है क्या कुछ बड़े खुला से और कारवाई की दशा दशा किस तरफ आगे बहुत अहम खुला से जो है वो हुए है और NIA की टीम लगातार जाच को आगे बढ़ा रही है नोरुदिन जंगी जो की पेसे से वकील है लेकिन अब उस पे सिकंजा जो है वो कस्ता जा रहा है और पहले ही बिहार पुलिस की टीम जो है वो गई थी यहाँ पर UP ATS के साथ ल रहने वाला है चकिया का मोतिहारी जीला में उसके ठीकाने पर छापे मारी चल रही है रियाज जो है वो Mastermind था यहां पर और उसके जो तार है वो पाकिस्तान से जुरे हुए है और वहां पर पे जो फैजान है उसके इस सारों पर काम कर रहा था और जो गजबाए हिंद का ज जो है वो हुआ है साथी साथ जागातार जास एजनसी जो है वो खोजबिन परताल कर रही है देश द्रोही गती बीधियों को अंजाम देने में तमाम ये जो लोग है वो जुरे हुए थे टेरर फंडिंग का मामला है बीदेशों से पैसे जो है इनके अकाउंट्स में आ रहे और किसी को इस तरीके से स्रेरी में कर्टोगराइज करके उन्हें ट्रेनिंग दी जाती थी तो ये पूरा मसला मामला जो है अंतर राष्ट्रियस तरपे जुरा हुआ है और जैसे जैसे पूछताश आगे बढ़ रही है बहाद अहम और संसनी खेज खुला से जो है वो सामन यहां परत दर परत यहां पर खोजबीन और जांच परताल जो है वुकर रही है और इसी करी में बिहार के तीन जीलों के कई ठीकानों में हाँ पर च्छापने मारे जो है नालंदा, दर्बंगा, मोतियारी, क्या पीएफाई वाकई, क्योंकि हम लोग तो दिल्ली एंसियार में हैं, आप ग्राउंड पर रहते हैं, क्या वाकई पिछले क का इलाका है, लेकिन अब ही आप देखेंगे कि दर्भंगा हो, चाहे मोतिहारी हो, या फिर जो बिहार सरीफ का इलाका है, नालंदा का, और फुलवारी सरीफ पटना में जो गतिवीदियों को जिस तरीके से वह अंजाम दे रहे थे, मार्सल आर्ट की ट्रेनिंग के नाम प इन्हें पर सिक्षन दिया जा रहा था, अब तमाम करीदर परत दर परत जो बाते जो है, वो खुल कर सामने आ रही है, जो लोग गिरफतार हुए है, कोई भी टेक्स पे नहीं है, और सब के एकाउंट्स में हीज एमांट जो है, वो आते हैं, आगले ही दिन वो या तो कैस निकाल लिये जाते हैं, या फिर ट्रांसपर हो जाते हैं, तो इन्हें कि टीम जो है, इनतमाम बातो को खंगाले में जुटी हुई है, कि किस तरीके से फंडिंग कहां से होता था, और कहां पर ये पैसे जो है, फिछे का प्रयोजन क्या है, जो बाते निकल कर आई है, वो ब आपने देखा हुआ कि जिस तरीके से ये मामले का खुलासा हुआ था उत्तर बिहार के कई जगों पे परदर्शन भी हुए थे कि जान बुझकर इन एजेंसियों को ये जो संगठन है इनको बदनाम करने की कोशिश की जा रही है और इस तरीके से लोग शरक पराये थे तो पास साथ है जिन के खिलाफ साथ है बिल्कुल रजीश बहुत शुक्रिया आपका फाइंक्यू काफी महतपूर जानकारी आप दे रहे थे ग्राउंड जीरो से नजर आप बनाये रखेगा क्योंकि एजंसिस बहुत जादा आक्टिव हैं अगली खबर करू करते गाजियाब परिवर्तन की कोशिच की गई है इसका आरोफ है वही पुलीस ने केस दर्ज कर लिए जाच शू कर दी गई है लेकिन देखेस अब यह गास्याबाद में लव जिहाद का मामना सामने आया है और कहा जा रहा है जबरन धर्व परिवर्तन कराने की कोशिच भी की गई थी लेकिन यहाँ पर बड़ी बात देखे, पूरे आठ साल बाद उस महिला को बता चलता है जैसे योबक के साथ वो रह रही थी, अब तक वो मुस्लिम है और सिक महिला ने लव जिहाद का आरोप लगाया है और आप देखे, प्यार करना गुना नहीं है, लेकिन अपनी आइडेंट्री छुपा कर, दूसरे धर्म का नाम बता कर, अगर आप अपनी मंचा नहीं साफ कर पा रहे हैं, तो यहाँ पर यह बड़ा सवाल है यही पता चला कि यह तो मुसल्मान है, और इसका नाम तो सहनुआज जालम है, मुझे तो पता ही नहीं था, जो यह सुमित यादव करके मुझे बताता था, सुमित यादव, सुमित यादव हों मैं गाजियाबाद में लव जिहाद, फिराबाद हिंदू के बाद अब सिख बेटियों पर निशाना आट साल के धोके का इसाफ देगा श्रहनवाद गाजियाबाद में एक सिख महिला ने एक मुस्लिम युवक पर पहचान छिपा कर लव जिहाद का आरोप लगाया है महिला का आरोप है कि युवक ने अपना नाम सुमित यादव बताकर उसे अपने प्यार की जाल में फसाया जिसके बाद वो साथ रहने लेगी महिला ने जब उस पर शादी का दबाव बनाया तो युवक की सच्चाई सामने आ गए महिला का आरोप है कि उसे आठ साल तक सुमित बनकर धोखा दिया गया जिस दवरान उसने एक बेटे को भी जन्न दिया शादी के लिए दबाव बनाने पर आरोपी उसे बिहार में अपने गाउन लेकर गया और जबरन उसका धर्म परिवर्चन कराने की कोशिश की महिला ने आरोपी पर उस पिरन का भी आरोप लगाया उस आदमी ने एक पहले भी हिंदू महिला से शादी कर रखी थी और उससे भी धंदा कराता था और वही इनको भी उसी में जोडना चारा था जिसका इन्होंने विरोध किया तो इनको उपर हाता पाई की गए इनको बुरी तरीके से मारा गया यहां तक कि इनके उपर पिशाब भी करी गई जो की वीडियो भी है फोटोस भी है सब इनके बाव मौझूद है महिला की शिकायत पर पुलिस ने केस दर्ट कर लिया है एस्पी ने कहा कि जाँज के बाद कानूनी करवाई की जाएगी हिंदू के बाद अफसिक बेटियों के साथ इस तरह के मामले सामने आने के बाद कई सवाल खड़े हो गए है सच क्या है इसके लिए पुलिस की जाश पूरी होने का इंतजार है बिरो डिपोर्ट जी मेडिया और देखिए समझना अब जादा मुश्किल है नहीं कि बढ़काओ भाईजान यानि असदुदीन ओवेसी जब भी बोलते हैं वो विवादों के लिए ही बोलते हैं और अब उस पर विएच्पी का पलटवार सामने आ चुका है वो वैसे इसके लिए चुप क्यों है ये कहा गया है आलोक कुमार के तरफ से तो पुजारियों को कोई सेलरी नहीं मिलती आलोक कुमार के तरफ से ये कहा गया अब पूरा मामना देखिए एक कावड यात्रा से जुड़ा हुआ है इक्वली ट्रीट करिए डिस्क्रिमिनेशन मत करिए जो आप कर रहे हैं हम पर फूल नहीं बरसाती है हमारे घर पर बुल्डोस चड़ा जेते आप हिंदू मुस्लिम भाई ओ ऐसी करें लडाई कावडियों का सम्मान भाई जान करें घमा सान पूलों की बरसात से ओवैसी क्यों पर इश्रान हम पर फूल नहीं बरसाती है हमारे घर पर बुल्डोस चड़ा जेते आप सावन में आस्मान से भोले के भक्तों पर फूल क्या बरसे भलकाव भाई जान को ऐसा दर्द हुआ कि वो जिहादी गैंग की पैरवी पर उतर आए ओवैसी ने सरकार पर भेदभाव का आरोप लगाते हुए निचाना साधा भाईसी का ये बयान जितना हैरान करने वाला है उतना ही शर्मनाग भी है अक्सर संविधान की दुहाई देने वाले ओवैसी की भोले के भक्तों की दंगाई और पत्थर बाजों से तुलना पर बीजेपी ने तो निशाना साधा संत समाज भियाग बबूला है इस प्रकार का जहर उगलना बार-बार वो मैं समझता हूँ प्रदेश और देश का महोल खराब करने वाला बयान रहता है विश्व हिंदू परिशत के अध्यक्षा लोग कुमार ने भी ओवैसी के बयान पर पर पलटबार किया और कहा हमारे टेक्स से मौल्वियों को सेलरी दी जाती है मंदिर के पुजारी को नहीं इस पर ओवैसी चुप क्यों है जनता के पैसे से हमारे टेक्स के पैसे से जो नमाज पढ़ाते हैं उनको तनखा दी जाती है सरकार तनखा देती है जो ऊपर चड़के आजान चिलाते हैं उनको भी तनखा दी जाती है किसी मंदिर को नहीं दी जाती है किसी पुजारी को नहीं दी जाती है बिवाद यहीं नहीं थमा महाराणा प्रताप सेना ने तो OVC के शुद्धिकरण का एलान भी कर दिया महाराणा प्रताप सेना दो अगस्त को दुपहर दो बजे उनके घर पर जाकर तमाम कारिकरताओं के साथ उनका सुद्धिकरण करने का काम करेगी OVC के विवादित बयान पर BJP पूरी तरह हमलावर है बार-बार सम्विधान की दुहाई देने वाले OVC भूल जाते हैं कि कानून तोड़ने वाले सिर्फ अपराधी होते हैं हिंदू या मुसल्मान नहीं बिरो रिपोर्ट जी मीडिया तो देखे दिक्कत इसी बात की है कि अगर कावडियों के उपर पुष्पर वर्षा हो गई तो इसमें असदुदी नोवैसी साफ को दिक्कत कहा गए और इसी को लेखर अब कहीं ना कहीं असदुदी नोवैसी जो है सब करनेशाने पर है चार तस्फीर हैं आपको दिखा रहे है कावडियों को लेकर व्रादित बयान दिया था उस पर भारते जंता पार्टी ने उन पर नशाना साथा संद समाज में इसमें आगरोश व्याब थे और अब वेश्वा हिंदू परशद भी एसाफ कर चुका है कि जनाब अगर आप इतना ही सेकुरिरिजम का जंडा बुलंद करना चाहते है तो आपको तब दिक्कत क्यों नहीं होती जब टैक्स पेर के 200 से मौल वियों को सेलरी मिलती है विल्कलो और दसका दंगल में आगे रुक कर लेते हैं समाजवादी पार्टी में अंदर खाने जबर्दस्त कलाम अची हुई है ये रिपोर्ट देखिए राश्पदी चिनाफ के हफ्ते भर बाद लखनों में समाजवादी पार्टी की बैटाक अकिलेश यादवने ली तो सबसे बड़ा मुद्दा पार्टी के विश्वाद खाती विधायकों के पहचान करना था अकिलेश के निर्देश पर पांच मेंबर्स की टीम ने गोपनी रिपोर्ट तयार की थी सूत्रों के मताबिक इस रिपोर्ट में पांच विधायक श्रक के खेरे में हैं जिसमें मुस्लिम विधायक भी हैं बड़ा सवाल तो ये कि इन विधायकों ने शिवपाल यादव के इशारे पर वोट किया या फिर नेता जी को पाकिस्तानी एजन्ट ठेराने वाले यश्वंत सिन्हा के बयान के खिलाफ वोटिंग की अकलेश बाकी विधायकों पर एक्शन का फैसला लेती इससे पहले सहरनपुर में इमरान मसूद ने समाजवादी निताओं के खिलाफ मुर्चा खुल दिया मसूद ने सीधा आरोप लगाया कि समाजवादी पार्टी में अंदर खाने जबरदस्त कलह मची है इमरान मसूद विधासवाद चुनाफ के दोरान ही कॉंग्रेस का हाथ छटक कर साइकिल पर सवार हो गए थी और एक बहुत छोटे सी अंतराल का वक्त हो चला लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले आपको दिखाते हैं टॉप टेन निउस